अरे ये नन्ही परी तो बहुत प्यारी लग रही है।
आपका बहुत शुक्रिया।
और माशाअल्लाह से तुम्हारी आवाज़ भी बहुत प्यारी है। एक सवाल पूछूं तुमसे?
जी जी पूछें।
मैं Sadoglu की हवेली ढूंढ रहा हूँ, किसी ने बताया था इसी गली में है।
जी जी इसी गली में है और उस घर का दरवाज़ा भी यही है। और घर में ना सब मुझे गुल कहते हैं, आप भी मुझे गुल कह सकते हैं।
वैसे गुल आप यहाँ क्यों बैठी हैं?
मैं अपने अंकल का इंतज़ार कर रही हूँ, वो हॉस्पिटल से आने ही वाले हैं। आपको इंतज़ार करना होगा, दादा जान सो रहे हैं।
चलो तो फिर ठीक है, जब तक वो उठ नहीं जाते मैं यहीं बैठकर उनका इंतजार कर लेता हूँ।
मेरी आदत सुबह जल्दी उठने की है। हनीफा और मलाइका तो मुझसे भी पहले उठ जाती हैं, लेकिन वो मेरे साथ नहीं खेलती, उन्हें घर के भी काम करने होते हैं। मेरी अम्मी भी तो नहीं है यहाँ और मेरा कोई भाई भी नहीं है।
नन्ही परी, मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ। मैं जब भी बोर होता हूँ ना तो फौरन खड़ा हो जाता हूँ और अपना रुमाल जेब से निकाल लेता हूँ और डांस करने लगता हूँ। इस तरह करने से मैं अपने सारे दुख भूल जाता हूँ। छोटी सी प्यारी सी नन्ही सी आई कोई परी है, छोटी सी प्यारी सी नन्ही सी आई कोई परी, भोली सी भाली सी अच्छी सी मेरी है प्यारी परी है, भोली सी भाली सी अच्छी सी ये है मेरी परी, छोटी सी प्यारी सी नन्ही सी आई कोई परी।
भाग! गुल खानम आ जाओ, अंदर चलो। हाँ, कौन हो तुम?
वो मैं Sadoglu haweli mein kaam karne ke liye aaya हूँ, मैं खानसामा हूँ।
मेरा जूता दो। कौन सा खानसामा? यहाँ खानसामा मौजूद हैं और यहाँ किसी को निकाला भी नहीं गया। तुम यहाँ गलत आ गए हो, चलो जाओ यहाँ से, जाओ।
लेकिन मेरे साहब ने तो कहा था तुम वहां जाओ और नसू साहब से कहना।
हनीफा, मलाइका, अभी तक नाश्ता क्यों नहीं तैयार हुआ?
हाँ, ये नसू साहब हैं।
हाँ, नसू साहब हैं, अभी बहुत गुस्से में हैं। चले जाओ यहाँ से, किसी और वक्त आना। अभी जाओ तुम यहाँ से, चलो।
अच्छा ठीक है बाजी, मैं बाद में आता हूँ ताकि नसू साहब का गुस्सा ठंडा हो जाए।
पता नहीं कैसा इंसान है, बदतमीज, मुंह उठा के चला आया। नसू साहब। हाँ, मैंने तुम्हें इस हवेली में दाखिल होने दिया तो मुझे बताना।
और कितना इंतजार करना पड़ेगा मुझे?
उफ।